प्रैक्टिस के लिए जब भी कभी डेटा साइन्टिस्ट या डेटा एनलिस्ट को ज़रूरत पढ़ती है डेटा लेने की तो वो भागते हैं केगल की तरफ या गिट हब की तरफ लेकिन आज मैं आपको चार ऐसी लाइबरेरी के बारे में बताने वाला हूँ विच केन हेल्प यू तो गेट उरिजिनल डेटा कहां से वर्ड बैंक का डेटा एफ़ व स्टैट्स का डेटा और इसके बाद यॉरप का सारे का सारा डेटा यॉर्व स्टैट के उपर मौझ है यही नहीं अगर आपने स्टॉक मार्किट का डेटा लेना है तो एक और लाइबरेरी जिसका नाम है याहू फैनांस यह भी आपको डेटा फ्रहाम करती है तो यह चार लाइबरेरी इस बहुत इंपोर्टन है फिर बताता हूँ यानिके वर्ट बैक का डेटा अब इनको हम बारी बारी देखते हैं कि यह चार की चार लाइबरेरी हम कैसे यूज कर सकते हैं सबसे पहले आपने गूगल पर जाना है यहाँ पर जाकर लिखने है डेबल्यू बी डेटा तो यह जो हमारे पास एक लाइबरेरी है इसका मतलब यह है कि जो वेबसाइट एक होती है उस से डिरेक्ली डेटा लेने के बजाए जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ वर्ड बैंक डेटा तो यहाँ पर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर डेटा बैंक वर्ड बैंक के बहुत बड़ी है और से अदर मल्टिपल डेटा सेट मुझूद है लेकिन आप Sekoding के ठ Columbus ले इक सकते है तो पहली होगी WB डीटा ठीक है WB data के बाद दूसरी है food and agriculture की organization जिसको हम FAO stats बोलते हैं इस website के उपर अगर आप जाएं तो आप यहां से भी data ले सकते हैं FAO stats है यह United Nation का एक goal है जो food and agriculture organization के उपर है और इसके indicators जो हैं वो आपके सामने multiple indicators मुझूद है countries भी आप select कर सकते हैं आप data को compare भी कर सकते हैं data पे click करके आप multiple data भी ले सकते हैं So, जैसे WB data जो है 1960 से data collect कर रहे हैं यह 1961 से data collect कर रहे हैं पूरी दुनिया का food and agriculture organization का और इनके लिए जो आपके पास library है that is FAO stats ठीक है? FAO stat python और यह जो है यह भी एक API है you can use this one to actually grab the data फिर तीसरा हमारे पास आता है euro stat euro stat जो है यह basically आपके पास European data जो है वो पुरा के पुरा इसके उपर मुझूद है euro stat के उपर और इसमें multiple indicators है जिसमें government deficit है, government debt है inflation rate है, GDP growth है unemployment rate है, house price है and there are many other parameters here तो आप अगर यहाँ पे जाके database को देखें या statistical theme या interactive publications या data visualization देखना चाहें you can go from here और यहाँ से आप Europe का सारे का सारा data ले सकते हैं यह सारे का सारा data open source free में available है लेकिन one by one जाने के बजाए अगर आप euro stat python लिखते हैं तो यह इनकी API की base पे इन्होंने एक library बना दिया जो आप use कर सकते हैं और हर किसम का data यहाँ पे इसको use करते हुए निकाल सकते हैं फिर इसके बाद हमारे पास जो अगली है that is yahoo finance yahoo finance पे अगर आप जाते हैं तो वहाँ पे जाके आपके पास stock market का live data आता है right side के उपर US, Asia, Europe और multiple different जो stock markets हैं उनका data आपके पास आ रहा होता है और एक और तरीका होता है अगर आप Google पे जाके भी लिखेंगे जैसे NVDA, मैं NVIDIA का stock लिखता हूँ यह इस वकत इसकी price जो है वो कुछ इस तरीके से चल रही है ठीक है and you can see के NVIDIA COP है यह इसके इलावा NVIDIA का अगर आप stock की बात करेंगे so you can see different kind of data sets here लेकिन यहां से हम download नहीं कर सकते तो इसके लिए एक library जिसका नाम है Yahoo, Finance, Python आप अगर इस पे जाएंगे so you can utilize this library जो API है Yahoo Finance की और यहां से आप multiple किसम का ticker का data ticker होता है जो भी आपका stock है उसका कौन सा symbol है ठीक है multiple tickets का data भी ले सकते हैं download भी कर सकते हैं sector industry की base पे भी और उसे screen भी कर सकते हैं और इस library को आप use करते हैं तो यह 4 की 4 library आपको master करने की बहुत जुरूरत है अगर आप इन 4 libraries को master कर लेते हैं believe me you can do wonders and you can collect the data और इस data को थोड़ा सा रदो बदल करके आप इसको upload कर सकते हैं Kaggle पे और आप grand master भी बन सकते हैं and there are many people जो हमारे पिछले courses में से grand master बने है and one of the strategies they were using after confirming from most of them वो यही है कि आप data यहां से लें जो Kaggle पे upload इन नहीं है वहां पे upload करें of course you need to write data आपने word bank से लिए या FAO stat से लिए या कहां से लिए and another top of the thing is कि आप इस data पे machine learning algorithm बना सकते हैं prediction के algorithm बना सकते हैं पास दोर पे time series के algorithm generate कर सकते हैं and then you can upload those inside a paper blog और some other things यही नहीं आप multiple countries का comparison भी कर सकते हैं इसी वज़ा से यह data जो है यह open source available है अगर आप भी एक data analyst या data scientist बनने जा रहे हैं या बन चुके हैं यह machine learning engineering के लिए आपको यह data चाहिए तो आप यहां से download कर सकते हैं और इन APIs को use कर सकते हैं अभी मुझे comment section में बताइएगा आपको यह video कैसी लगे then we will proceed and I will let you know कि इसको कैसे master करने है तयार है आप अब हम इन चारों की चारों libraries को master करना सीखेंगे जिसमें WB data जिसमें FAO stat जिसमें Eurostat और Yfinance यह चार libraries Python की हैं जो आपको multiple किसम का data select करने में मदद देती हैं and believe me अगर आप websites और इनकी documentation को गौर से पढ़ लेंगे तो you can actually gather the whole kind of data set in seconds अगर आपको सिर्फ समझ आजए कि data कैसे ले कियाना है तैयार है हम? चलिए, start करते हैं अब जो हम पहला काम करने माले हैं that is related to FAO stat से data fetch करना FAO stat से फिर एक और website है that is called Eurostat उससे भी data fetch करना कैसे फिर wordbank का data तो मैंने आपको बताए दिया यह तिनों websites इतनी कमाल हैं कि आपको जा के download करने की ज़रूरत नहीं you can just use python functions to import the data even before importing the data you can learn about the data कि data क्या है किस parameter का कौन सा data है उसके column की definition क्या है columns किस तरीके से चल रहे है और आप कितने सालों का data ले सकते है मैं screen share करता हूँ आपके सामने और यहाँ पे इसका नाम मैं directly इस पूरी पूरी जो series होगी हमारी यह होगी data scrapping ठीक है या data get करना भी कह सकते है या data scrapping भी इसको बोल सकते है it's totally up to you मैं इसको data scrapping बोल देता हूँ so 13 data gathering कहा देते है scrapping रहने देते है यह data gathering की हमारे पास होगी सबसे पहला 01 होगा हमारे पास wbdata.ipynb यह आपको पता है कि wb से हमने किस तरीके से चीजे निकाली है last time तो मैं वो ही code यहाँ पे मैं ले आता हूँ जो हमारा coding night वाला code था आपको याद हो तो यहाँ से हमने word bank के data से word bank से जो data हमारा था यह वाला इस तरीके से हमने ले के आये थे तो इसको मैं सिरफ go through करवाऊँगा ताकि आप समझ सके हैं कि हमने किस तरीके से काम किया था करनल साब select कर लेते हम data analysis वाले यहाँ पर आप देखें जी WP data Pandas यह दो libraries हमने ली indicators बताए हमने अपने countries के नाम बताए data fetch करने के लिए countries and indicators दोनों बता दिये and then data के reset index कर दिया यहाँ पर इस तरीके से columns को rename किया and then we have this year column जो numeric है सिरफ ensure करने के लिए data यहाँ से भी आ जाना है सीधा यह सिरफ data को थोड़ा सा set करने के लिए कि data कहां से कितना है फिर उसको हमने save किया था using this जो हमारे पास एक library थी ठीक है इसके लिए भी मैं यहाँ पर right click करके यहाँ पर एक folder बना देता हूँ data sets right सिरफ save करने के लिए कि हमारा data कैसे save होता है यहाँ पर और इसको हम print भी कर सकते है तो यह एक basic core था wb यह हमारी wb data वाली थी library उसके थूर अब यहाँ पर हमने काम एक और करना है यहाँ से हमारा environment जो है वो नया बनने वाला है ठीक है ताकि हमें पता ले के हम क्या कर रहे है data gathering और इसमें python is equal to 3.10 3.10 में install कर रहा हूँ इसके अंदर और इसको मैं minus y करके यहाँ से yes कर देता हूँ तो यह मेरे पास data gathering का नया environment बनेगा हम इसमें काम करेंग उसकी reason मैं आपको पहले बता दिया हो सकता है इन libraries का conflict हो बाकियों के साथ तो हम सिरफ इसमें वो ही library करेंगे जो हमें data बना के देदेगी that's it हमारा मकसद कोई plotting नहीं है nothing else तो क्यों हम हम ही पंगे लें दूसरी चीज़ों के के plotly भी उसी के अंदर हो बाकी भी तो हम directly क्या कर रहे है यही चीज़ इसी के अंदर paste करेंगे so conda activate data underscore gathering and this is how you actually manage your environments as well आपको पता होना चाहिए कि आप कर क्या रहे है ठीक है यहां मैं मेरे पास आ गया जी मैं screenshot toggle कर लेता हूँ अब यहां पर data gathering आ गया मैं सबसे पहला जो install करूँगा वो होगा wb data ठीक है wb data इसको मैं install करता हूँ यह हमारे पास पहली library है and some of these libraries have their dependencies as like pandas भी इसके अंदर होगी बाकी भी उसको देखने के लिए मैं conda list लिखता हूँ इससे मेरे पास सारे की सारी list आ जाएगी मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ pandas है के नहीं है so मेरे पास pandas यहाँ पे नहीं है ठीक है so इस वरिया से हमें यहाँ पे करनी पड़ेगी install pip install pandas and मेरे पास pandas install हो जाएग ठीक हो गया अब दूसरा गाम जो हमने करना है जो हमारे लिए important है वो देखना है कि यह है क्या WB data so उसके मैं जितनी भी हमारे पास information है WB data की यहाँ पे इसका document है इससे हमने read करनी है so मैं यह link जो है इसे उठा के अपनी notebook के start में रखने वाला हूँ here is the link to detailed documentation of WB data library ठीक है मैं इसको hyperlink नहीं बना रहा just for the sake के आप इसको जब एक दफा start करें then you can actually click on this link और यहाँ से देख सकते है तो WB data के अंदर हमने तो बहुत simple तरीके से इसे use करके छोड़ दिया ठीक है आपने data निकाल लिया इसके इलावा इसके कही functions होते है ठीक है अब थोड़ा सा पहले उसको देखते हैं कि कौन-कौन से functions important है यहाँ पर अगर आप गौर करें यह था जी installation का तरीका हमने install कर ली usually यह pip 3 लिखते हैं pip 3 का मतलब है python 3 आपके पास install है आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है ठीक है आप WB data से get sources भी कर सकते है वो क्या करेगा वो आपको बताएगा कि कौन-कौन से data set के sources available है World Bank के उपर like this यहाँ पर मैं करता हूँ import WB data कर लिया मैं इसको यहाँ पर अच्छा हमने यहाँ से क्या करना है kernel साब select करना है और यहाँ पर आपसे मेरा एक question बनेगा अभी मैं इसको पहले on कर लो data gathering यह मैंने on किया import WB data क्या आया जी मारे पास क्यों आया यह मैं आपको zoom करके दिखा देता हूँ Jupiter notebook के लिए आपको IPY kernel की ज़रूरूरत होती है whenever you create a new environment so यह तो यहाँ पर install पर click कर लें लेकिन it will take time तो मैं directly यही से pip install IPY kernel यह ज़रूरी है Jupiter notebook के अंदर python को run करने के लिए समझागी बात की इसको मैंने run किया openpy excel की ज़रूरत नहीं हम यहाँ पर excel पर कुछ कर रही नहीं रहे फिलाल के लिए okay so मैं यहाँ से restart करता हूँ इसे of course पहले से restart है किसम का select another kernel python data gathering यह वाला kernel select की है मैं run करता हूँ now it will be running and sometimes आपने देखा होगा आपका यह वाला जो command है यह ज़्यादा time लेती खास दूर पर Macbook वालों की मेरे पास यह परसों तो गरीबन चार-पांच मेंट लेगी मैंने फिर इसका solution ढूंड़ा and they have this issue with Macbooks फिर इसका solution मैंने ढूंड के उसे resolve करने की कोशिश की cache को remove के then it worked for me so sometimes it happens you just need to go there github उनके issues चेक करने होते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे मैं यहां पर लिखूं WB data github यहां पर देखिएगा यह है इसकी WB data की github यह issues है यह देखिएगा start import on macOS of course it's not working solution ही नहीं है इसका और यह मेरा अकेले का problem नहीं था बाक्यों का भी था anyhow मैं इसे import कर लिया अब मैं जैसे मैं यहां पर लिखता हूँ WB data dot लगाने के बाद यह सारे की सारी मेरे पास information आ जाएगी यह जितनी भी information है ना यह सारी की सारी मैं देख सकता हूँ countries कौन कौन से हैं data frames कौन कौन से हैं topic कौन कौन से हैं फिर आपके पास lending type कौन से indicators कौन से हैं सारा कुछ यही पर python के अंदर बैठे बैठे सो मैं यहां पर अगर अगर आप गौर करें get sources करता हूँ get चले countries करके देख लेते हैं पहले यह मेरे पास जी countries हैं जो सारे के सारे हैं अब आप देखेंगे न कल मैं ढूंड रहा था न पाकिस्तान को PA कहा जाता है या क्या कहा जाता है यह हैं ID countries की आप बजाए पूरा country का नाम लिखने के अगर मैं आपको दिखा हूँ इस code में हमने यह वाली चीज़ें लिखी थी थी और यह ISO codes भी होते हैं अक्सरोकाद IND भी लिखा जाता है IN भी लिखा जाता है तो यह मेरे पास country के names आगे अब दूसरा काम मैं क्या आगर सकता हूँ यहीं से WBData.get underscore sources sources लिखता हूँ और यह मेरे पास sources आ जाएंगे ठीक है data available है किस किसम का हमारे पास काम जो है वो जो चीज़ें है वो हमारे पास चल रही है अब यहां पर देखें sources के बाद हमारे पास indicators आगे source 1 के अब हर source के आप indicators निकाल सकते हैं समझ आई बात की मिसाल के तोर पर अगर मैं WBData के website पर जाओ WBData की बलके word bank की website word bank की website पर अगर मैं जाओ यहां पर इसका data bank है हमारे पास इसको थोड़ा सो zoom out करता हूँ मैं यहां पर बलके directly लेता हूँ word bank data इसको data bank भी कहते हैं यह so यहां पर जाके यह click drag और यह keywords मुझे search करके data जो निकालना था उससे बेहतर है के directly हम python से निकालने ठीक है so यहां पर databases मुझूद है reports मुझूद है बाकी चीज़ें मुझूद है जो हमने उस दिन भी देखा था और यहां पर अगर आप चेक करें तो यह सारे का सारा data इनकी publications है बाकी reports etc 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 लेकिन यहां पर बेहतर यह इंदर हम source भी बता सकते है source 1 चाहिए 2 का चाहिए 3 का चाहिए और हमने यहां से sources ली है ठीक है 2 so we will run this and यह इसके आगे सारे के सारे fertilizer consumption, बाकी consumption दरूदर की सारे चीज़े so this is how you can define your indicators और यहां से indicator का code मिल जाएगा आप पो जो indicator हमने यहां पर लिखा है उपर अगर आप गौर करें यह था indicator, यह वाला population, net migration यह है population, total लिखा हुए यह total population का, ठीक है so यह indicator हमारे पास कैसे आया you can actually get indicators based on the source यहां पर यह source 2 का indicator है यह सारे के सारे, ठीक है इस तरीके से आप इसको find out कर सकते है anyhow, इसके इलावा अगर आप नीचे जाएं थोड़ा सा so you can also be very creative और यहां पर अगर आप चेक करें directly अगर US से लिख देते हैं country तो आपके पास उसका data आ जाएगा so get data, यहां पर indicator लगाना है आपने और साथ आपने country का नाम लिख देना indicator and country ठीक है, for example मैं यहां पर जाता हूँ यह हमारे पास कोई भी एक indicator हम ले लेते हैं forest area यह वाला, ठीक है indicator लिया मैंने मैं यहां पर लिखता हूँ wb data dot get data और इसके अंदर मैं bracket open करके indicator यह दे देता हूँ ठीक है, जो हमने अभी निकाला और यहां पर मैं country को भी mention कर सकता हूँ, मैं इसको थोड़ा सो zoom out करूँ yes, country भी mention कर सकता हूँ यहां पर अब पाकिस्तान का अगर मैं PAK लिखता हूँ, let's see if it works or not, ठीक है, और इसको फिर हम DF के अंदर store भी कर सकते हैं DF is equal to, let's see यह हमारे पास indicator है और यह हमारे पास country आगया, पाकिस्तान आगया decimal values आगया, kilometer और बाकिसारा कुछ हमारे पास कुछ इस तरीके से आगया ठीक है, और अगर मैं इसको DF के अंदर store ना करूँ, इसको ऐसी run कर दूँ, तो यह हमारे पास कुछ इस तरीके आई आउटपुट में यह स्टार्ड में मैंने आपको बताया था ना multiple dictionaries होती है और एक file होती है, जो data structure बहुत ही heavily store करती है और वो file कौन सी होती है चैट में आपको answer मिल गया JSON structure, so this is how you can define, यह हमारे पास data आगया अब इसी data को अगर आप गौर करें यह सारे का सारा आप किसी और country का भी ले सकते है and list of countries भी दे सकते है जो हमने पहले एक object बनाया था ठीक है, and then you will have this data आप country इस तरीके से multiple list भी दे सकते है, और date भी दे सकते है multiple, सिरफ years, ठीक है अगर मैं इसी को जो हमारे पास data है इसी को copy करूं control c और यहां पर paste करो country का मैं यहां पर पाकिस्तान कॉमा इंडिया, of course क्योंकि यह most crucial comparison होता है जो बहुत ज़्यादा लोग करते है and you see के हमारे पास अगर आप गौर करें न तो यह तीन, तीन codes भी चल रहे है ज़रूरी नहीं ISO codes दी सिरफ हमारे INPK वाले चल ले यह भी चल रहे है so it's fine हम यहां पर date भी दे देते है क्योंकि date हमारे पास जो है सिरफ और सिरफ अच्छा सिरफ और सिरफ year की है तो इस बढ़ा से हम date time नहीं लिखेंगे यानि कि यकम दिसंबर 2023 नहीं करेंगे सिरफ year लिखेंगे अब मुझे को बता सकता है यह क्या कह रहा है column basic python है range बता रहा है 2010 से 16 तक and this is how you will actually check the data and sometimes it will takes time and sometimes it would be fine and let's see error क्या आ रही है हमारे पास unable to parse date ठीक है date के अंदर आप नहीं लगा सकते क्योंकि यह string के अंदर जा रहा है so what I can do is let's see bracket के अंदर उनने कॉमा लगा के किया हुए we can say that इसका एक और solution मैंने आपको बताया था आपको अगर यादो यह सिरफ और सिरफ दो सालों का देगा हमे इसका एक और solution मैंने बताया था एप के अंदर भी मैंने आपको दिखाया this is how you can define the range as well data की बाद में when you have whole data ठीक है और आप यहाँ पर years का भी एक कॉलम बना सकते है directly instead of writing countries instead of writing date here okay तो यह हमारे पास data आगया and what else मेरे खियाल से यह हमारे पास सारी range का data आया 2014 का भी है range ही है यह range ही है so इन्होंने API जो develop की है you don't need to provide the range वो colon के साथ so आप जो है comma के साथ करेंगे तो यह function जो है इस library ने खुद से बनाया start and end start and end start date and end date so यह मेरे पास 2010 से लेके आगे तक आगे है ठीक है अब आगे देखिएगा let's see so यह source 2 का data आगे है बाकी जो है यहाँ पे countries आप बता सकते हैं के जिनके income level जो है वो एच्चाई सी है so you can define further four loops and other things as well लेकिन मैं उसको यहाँ पे define नहीं करना वाला so this is like typical basic functionality अब आप सोच रहे होंगे कि यह data हमने save कैसे करना है so उसके लिए जो मैंने तरीका का और आपको बताया था शायद यहाँ पे आप देख सके इसको आप directly get data frame भी कर सकते समें लेट सी so what I am going to do is copy paste data frame let's see इसके अंदर error क्या है वो देखते है items so okay country park india data date country still have the issue हम देख लेते है data frame का जो column हमने उपर बनाया है उसमें कौन से ऐसी चीज थी indicator and country countries हमने यह दे दिया अगर countries नहां दें सिरफ indicator देदे so indicator हमने देना है dictionary के अंदर write this and then हम countries हमारे पास आजाएंगे then we will have data into get data frame then indicator and then country okay so पहले हम इंडिकेटर डिसाइड कर देते है इंडिकेटर is equal to for example like this and date range और country जो है यह हम यहां से निकालते है and hopefully it will work now now it's working fine ठीक है so अब पाकिसान का हमने दिया तो सिरफ पाकिसान का आगए अगर हम यहां पे कुछ इस तरीके से कॉमा लगा के इंडिया का भी दे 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 date भी दे दे इसका मसला बन रहा है data date का now it's fine so now we have India and Pakistan both so इसका मतलब है जो date years है वो इसमें different तरीके से आ नहीं है which was okay data frame सारा आगया then you can filter right so यह data frame है directly अब आप इसको df के अंदर save कर ले इस तरीके से यह हो गया हमारे पास df के अंदर यहां से आप df2 करने के बाद excel करे और excel forest area का data आ जाएगा यह ले इसको हम data sets के अंदर save कर रहें forest area xlsx ठीक है और यह इसको मैं कहा दे तो park इंडा इंडो पार्क ठीक है तो यह हमारे पास कुछ इस तरीके से data save हो जागा data sets में directly not let's see what's the error here अब करना openpy excel now the thing is error आगी जी तो उसके लिए आप यहां पर भी कर सकते हैं जैसे मैंने पहले आपको बताया pip install openpy excel यह एक साहिब की फर्माईश पर हम कर रहे थे और issue यह है कि मैं जातर csv data like करता हूं but it's fine most of the workflow needs this excel और मैं इसको run करता हूं and boom here's your data and here you go करने जो करना है and of course आपके पास अकसर data missing होगा ठीक है so it depends on the indicator इस तरीके से हम wb data वाली जो basic website है उसे use कर सकते हैं यहां तक आपको समझ आगी basically word bank से data लेना इसका मतलब original data को हाट डालना और उस पे काम करना बजाए इसके कि titanic पे करते जाएं फलान data पे करते जाएं now it's up to you यह बहुत बड़ा data bank है और इससे आप data load कर सकते हैं अब मैं आपको बताता हूँ एक ऐसे youtube की playlist जिसके अंदर सारे के सारे data analyst से लेके data scientist प्लस machine learning कोर्सिस मुफ्त में पढ़े हुए हैं और आप आने वाले कुछ weeks जो बाकी रहे गए हैं 2024 के इसके अंदर वो सारे के सारे कोर्सिस सिरफ और सिरफ वीकेंड्स पे कर सकते हैं कैसे अभी बताता हूँ स्क्रीन आपके सामने है आपने जाना है गूगल पे यहाँ पे लिखना है कुडाने किसे youtube लिखने के बाद इस तरीके से आपके पास यह channel आजाएगा youtube का हमारा यहाँ पे जाने आपने playlist में playlist में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास multiple किसम की जो playlist है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी यह सारे के सारे courses free हैं लेकिन यह वाली एक playlist जो मैं आपके सामने यहाँ पे open करने वाला हूँ ये playlist के अंदर multiple courses free के अंदर मुझूद हैं जो crash courses की तरह मैंने upload की हूँ है सबसे पहले है Tableau का फिर Prompt Engineering का फिर आपके पास Data Science यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 घंटेगा फिर आपके पास 14 घंटे का Statistics का course है फिर आपके पास यहाँ पर Mathematics for Data Science का course है 15 घंटे का फिर आपके पास Python beginner level की है फिर आपके पास Machine Learning with Python है फिर आपके पास Google को Lab को कैसे यूज़ करना उस पर course है Markdown का course है Microsoft Excel का course है Scientific Writing का course है इसके इलावा CapCut के थूँ अगर आप विडियो एडिटिंग करना चाहते हैं वो वला course है SQL हमने धाई घंटे के अंदर तकरीबन सवा दो घंटे के अंदर पढ़ाई हुई है फिर एक proper project हमने किया है तीन घंटे 21 मिनट और 16 सेकंड का फिर इसके बाद Power BI का course है यह सारे के सारे tools एक data scientist प्लस data analyst के लिए बहुत जरूरी है आप लोगों से request है कि इस playlist को जरूर देखें और अगर आप weekend पे सिरफ दो-दो दिन करके आने वाले दो महिने जो हमारे बचे हैं 2024 के या कुछ भी दिन बचे हैं 2024 के उस पे आप master कर सकते हैं अभी इस playlist को join करें link मैंने description में भी दे दिया हुआ है और comment section के अंदर भी अपने दोस्तों के साथ भी share करें and channel को subscribe करना ना भूलिएगा अपना खयार रहें दो हम याद रखें take care and Allah Hafiz Assalamualaikum WB यानि के WB data, webbank के data के बाद जो अगली एक important website है that is जो बहुत important है that is FAO stats और FAO stats का जो database है ये ज्यादा तर food and agriculture organization का है इसमें environment का भी data है and some other data sets are also available यहाँ पे इनके indicators है अच्छा अब आपको एक बात की समझ आगी indicators क्या होते है यानि के columns यानि के data को store करने वाली hierarchies ठीक है और ये data engineers बनाते हैं basically उनका काम है यहाँ तक हमारा काम है इसको analyze करना समझ रहें बात को आप data engineers do the work to store the data for us और फिर आगे हमारा काम है अब यहाँ पे आप देख सकते multiple data है आप data पे click करें यहाँ से for example मुझे data चाहिए trade का crop and livestock production का या trade indices का तो यहाँ पे यह मेरे पास data आजाएगा मैं country select करूँगा so at the end मेरे पास data आजाएगा ठीक है so यहाँ पे मैं click करता हूँ यह data चाहिए different countries का यह air का यहाँ पे download पे click करो तो आपके पास data save हो जाता है something like this यह data आगे ठीक है xlcs which जिसमें भी आपने करने यह data आ जाता और यह most authentic data set है क्योंकि यह United Nations की further एक chapter है FAO ठीक है word bank and United Nations दोनों मशूर है अब मैं क्या करता हूँ FAO stats python and here we go पूरी पूरी library बढ़ी है pip install FAO stat हमने यही करने है यहाँ से जाने यही पे pip install FAO stat कर देने यह जनाब install कर लिया इसने सारा कुछ download कर लिया and everything is installed मैं इसको बंद करता हूँ यहाँ से word bank को मैं बंद करता हूँ यहाँ पे आते हैं जी एक other file right click करके new file 02 FAO stat.ipynv यह आ गया अब मैं first time इसे use कर रहा हूँ ठीक है इस पूरी library को I'm just giving you an idea तो इसको मैं कैसे use करूँ usually क्या होता है कि इसी pipe आई यानि कि python की जो index है हमारे पास यहाँ पे ही आपके पास सारी documentation बढ़ी होती है यह यह यहाँ पे जिसने भी इसको use करना उसने यहीं से सिखना even chatgpt ने भी इसे पहले crawl करना फिर आपको बताना है कि data कहां से आ रहा है या कैसे इसे use करें मैंने install कर लिया अब यहाँ भी मैं इसको copy करके अगर list dataset करता हूँ for example import fustat यह आगी मेरे पास now I will write this fustat.listdatasets मैं enter करता हूँ या इसको run करता हूँ it will take some time and give you code, label, data, update and other things यह रहे जी data set qcl का data यह है फिर आगे data set है फिर आगे data set है minor vision कब होई थी so on and so forth आपके पास information आगी बहतर यह होता है कि text editor में open कर ले और इससे भी बहतर होता है कि आप json file का reader add कर ले as an extension या उसको read करना सीख ले लेकिन क्योंकि मुझे पता है कि indicators को इतने खास नहीं होते अगर आप यहां पर भी देख ले code आपका यह है ठीक है और आप इसको list data set के साथ इसको अगर आप किसी एक command के अंदर store करके सिर्फ 0 पे दबाएंगे न तो वो भी आपके पास यही तरीके से काम करेगा for example मैं इसको store कर देता हूँ list से equal to this और list बलके मैंने गलत नाम दिया क्यों? क्योंकि यह python का keyword है so I will just say data ठीक है और यहां पर data की 0 string पे क्या है let's see 0 index पे क्या है so यह हमारे पास 0 index पे आगया code, label, date, update, notebook and other things लेकिन still I cannot have the same thing जो यहां पे लिखा रहा है इसकी reason क्या हो सकती है let's try another way around print करके अगर ना आया so we will see अभी भी वैसे ही है so FAO list dataset हमने किया FAO stat.list datasets again वही चीज है so पहली पे यह है हम इसको सारे को करते है यहां पे अब index दूसरे यूज कर लेते है data का पहला index हमारे पास है 0 0 पे लेवल है and then we have 0 से 4 तक let's see or we can use from 1 to 4 प्रिंटर निकाल के देख लेते हैं अब प्रिंटर वाला प्रिंटर नहीं प्रिंटर वाला प्रिंटर नहीं same वही चीज है फिर of course I can see के यहां पे range उन्होंने 1 to 4 दी हुई है but in our notebook it's coming in a different way anyhow यह हमारे पास कुछ जो है वो range इस तरीके से आ जाएगी हमारे पास data इस तरीके से आ जाएगा यह data sets है हमारे पास but we will see के हम कैसे fetch कर सकते हैं fustat.list okay pandas data frame की तरह भी आ जाता है हमें क्यों फिर जुरूरत पड़ी है दूसरे तरीके से निकालने की so यहां पे list underscore df करेंगे यह ले जी अच्छा इसका मतलब we are not the first one having the same issue किसी को problem आया उसने propose किया और उन्होंने fustat वालोंने add कर दिया oh my god इसको save होना चाहिए आपके पास as an excel तो मैं इसको df is equal to करके इसको df to csv excel जैसे भी आपने करना करें और data sets के अंदर slash fustat data sets तो यह हमारे पास कुछ इस तरीके से fustat का data sets की जो हमारे पास columns है वो आ गए ठीक है so qcln का code है अगर मैंने इस तरी इस पे कुछ चीज निकालनी है like यहां से मैं अगर prop production को कुछ निकालना चाता हूं date हमारे पास यहां पे अगर आप देखें तो date इसकी सही वाली date है ठीक है it's not like years और यह इस तरीके से not updated कब इन्होंने update किया है current release क्या है final है के नहीं कुछ preliminary होते है कि final नहीं है उनकी तरफ से उन्होंने बस upload कर दी है current year कौन सा था और last data कब release update हुई है कब इसका final update होगा यह 2022 में last हुआ है पहले वाला column पहले वाली row अब next December में होना यानि के data December में आना है अब जो सही इस field के पावे है वो क्या करते है मैं आपको बताता हूँ जैसे release हुआ कुछ नो कुछ publish करते है ना निकाल के foreign-set trend बना के machine learning algorithm train किया something which is unique so यह होती है वो speed जिस पे आपको काम करना चाहिए आपकोर्स जो इस field से उनको कोंगा बाकी लोग जो है वो इसको इस तरीके से देख सकते anyhow this is how the dataset looks like और हमारे पास यहां पर यह tuple आ जाएगा यह हमें जरूरत नहीं है इसकी area क्या है बाकी क्या है so qcl list bar we don't need that one as well मैं directly ने dataset निकालने पर लगा हूँ यहां पर हमारे पास यह code लग रहे है मुझे which will give us the data so मैं इसको यहां पर paste करता हूँ qcl का है यानि के जो हमारे पास basically यहां पर अगर आप देखें so qcl is this one code qcl है और यहां पर crops and livestock के production इसका level है और बाकी सारी चीज़े ठीक है और मेरे ख्याल से यह countries का कोई है ऐसे लेना देना special groups के अंदर so special groups क्या होते है अगर मैं आपको दिखा हूँ special group मतलब यह के पूरे European Union को एक group बना दिया Arab world को दूसरा group बना दिया African nation को तीसरा group बना दिया यह categorization की होती है different countries की so अब हम इसको देखते है why क्या है हमारे पास यह लेबल है European Union code इसका 5707 है aggregate type plus है और यह हमारे पास इसकी QCL की report आ गही है किस तरीके से यह हमारे पास काम कर रहे यह हमारे पास जो data है वो किस तरीके से आ रहे and of course we can change the code यही से और हम उसी का data ले के आ सकते है for example RM मैं लिखता हूँ RM यह हमारे पास RM का data special group का and this is how you can parse the data यह हमारे पास code आ गया और इसकी aggregation type आ गी इस तरीके से हम data को निकालेंगे यह final data नहीं है this is just the parsing कि आप किस तरीके से code को find out करके data निकाल सकते है okay so यह हमारे पास download a subset data based on the parameters as a list of tuple with default coding okay let's see element पहले दिया है फिर item दिया है इनोंने so मैं यह ही पर लिख देता हूँ इसको हमारा जो parsing है पहले लिख देते हैं यहां पर कि यह हमारे basically parameters है params जो है हमारे पास element है यह एक range है हमारे पास codes हो सकते हैं जो हमने उपर से define करने यहां से ठीक है यह वाले code यहां से हमने निकाल ले यह codes निकाल के item number हमने बता दे नहीं है यह हमारे पास data आ जाएगा and then it's fustat.get data qcl and then params get data है not get parameter data and then यहां पर qcl है special groups को भी रखते हैं let's see हमारे पास क्या आत है and error आई है यहां पर fustat.get data यहीं से को उठा लेते हैं special group उसमें शायद नहीं लगने now it's domain code area code qcl crops livestock to Afghanistan area code and other things आते है ठीक हो गया 40 44 40 to 44 still not giving me the final data set मैं text redator में इसमें open करता हू area harvest yes the data is there लेकिन यह जैसों के अंदर आ रहा है हमारे पास so what else we can do to make this data into data frame let's see hopefully यहांने को command दी होगी यहां पर nope so let's see you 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 yes the data is there so हमने सिरफ df लिखने साथ get data के साथ तो हमारे पास data frame के अंदर data आ जाएगा और यह qcl का data है हमारे पास domain code जो है इसका यह domain अपनी domain है यानि के crops and livestock products qcl qcl इसकी quality थी sorry code था area code यह हमारे पास 2 है area जो है वो countries आ गए है element code यानि के जो element हम देख रहे है this is element this is element code item code यह हमारे पास item यह है and then हमारे पास साल आ गया year code and year फिर unit आ गया फिर value आ गया so यह हमारे पास कुछ इस तरीके से data है मैं इसको save करता हूं पहले excel के अंदर या csv के अंदर फिर हम देखते है so fo stat data इसको मैं कह देता हूं crops this just one code is enough तो मैं इसको save करता हूं and then there we go यह data so यहां पे यह values हैं हमारी ठीक है rightmost zero भी होंगी बाकी भी होंगी और जो हमारे पास data है that is area कितना harvest किया गया है हर country का अगर आप गौर करेंगे यह सारे area आ रहे है country के ठीक है यह सारे countries and center में और यह बार बार क्यूं आ रहे है country अगर आप गौर करें क्यूं क्यूंके यहां पे हमारे पास साल चल रहे है years की वज़ा से so आप यहां से data निकाल नहीं सकते easily अगर इस data से मैंने data अपना निकालना हो अपना बनाना हो so मैंने क्या करना है simply यहां पे मैं कहता हूँ our data तुझे अपना बनाए आपको जगा के भी रखने है मैं क्या कर सकता हूँ इस से ज्यादा तो our data तुझे अपना बनाए so यह data है हमारा उसको अपना बनाना है हमने अपना कैसे बनाना है df.columns मैं पहले निकालूंगा सबसे सबसे पहले columns लेना जरूरी होता है यह columns आगे अम मैंने df is equal to हमारे पास जो df है ना उसके अंदर से हमने columns निकाल ले ठीक है कौन-कौन से let's see जो हमें चाहिए so मैं domain को निकाल लेता हूँ code नहीं चाहिए हमें domain का domain चाहिए then we need of course area यह आ गया area and then we need the other thing is element then we need अगर आप यहां पर गौर करें area आ गया element आ गया item चाहिए हमें जुरूरी almonds in shells जो भी हमारे पास grow किया गया था so item चाहिए हमें copy paste and then we need year year code नहीं चाहिए हमें year चाहिए same ही है ना दोनो year आ गया and then at the end we need for sure value and unit भी हमें जादी है unit same ही होना है hectare के अंदर ही होना है एक ही unit होगा but still we need this यह जैसे हमारे पास data है इसको हम save करेंगे और इस data के same नाम पही save कर देंगे ताके वो पीशे वाला जो हमें जरूरती ना पढ़े save करने की यह वाला let's see okay यहां तक clear है जी data crops आजाएगी मैं इसको run करता हूं हमारे पास क्या मसला है let's see domain, area, element, item, year home में की mistake तो हमने हाल कर दी अब और क्या है I see okay वह मैंने क्यों subset इस विज़ा से लगाते हैं जब आपने filter करना हो मैं filter नहीं कर रहा है मैं cut कर रहा हूं see so that was the mistake यहां से अब हमारे पास crops का data आगया which is kind of refined and अब मुझे बताएं जो मैंने app आपको दिखाई है आज यह plot जो है plotly का इस एक domain पे अगर आप बनाए कि crops and livestock में दुनिया में क्या हुआ हुए 1960 से लेके अब तक and even though अगर आप यहां से एक एक आइटम निकालने यह almonds shell चल रहे हैं इसके इलावा दूसरी आ जाएंगी तीसरी आ जाएंगी यह अपना जो code आपने डालना है आइटम का वो डालने तो आपके पास data सारे का सारा नहीं आजाएगा और वो plots जो हैं आप कहीं पर शोर नहीं करवा सकते आस तोर पर policy makers के सामने क्योंके यह data जो है इसके अंदर item code भी उपर दिया हुए if I am not wrong यह देखें 221 तो इस वच्छा से almond shell ली आ रहा है सारा item code दिया हुए 221 अगर 221 भी निकाल देना तो यह item नहीं आए कि सिरफ element आएगा parameters हमने decide के and then you will have this data यह data आ गया इससे जो मर्जी करें आप that was the second library wb data के बाद and I am hopeful कि आपको इस library कह enjoy करने का मौका भी मिला होगा this is how you learn how to use different kind of data sets or libraries इसको save करते जाए और आप upload भी कर सकते है feostats के data but you need to mention के यह data आपका नहीं है we download it using python script from feostats API ठीक है question कोई है यह आगे move करें eurostat पे you have the date and the gross weight of goods and other parameters and यह बहुत बड़ी file अगर आप गौर करें यह सारा dataset यहां पे मुझूद है यह content है plus पे दभाएंगे तो इसका आगे detail आजागे उससे आगे detail आजागे उससे आगे detail आजागे और यह सारा data मुझूद है ठीक है? so this is how you can click here यह data आपके सामने आगया tsv file है gz यानिके compressed ठीक है? so this is how you can unzip this यह g unzip this file और आप इसको use कर सकते हैं directly वरना आप यह eurostat से इसका content लेकि यहां से भी कर सकते हैं so यह हमारे पास एक चीज आ गई then pandas data frame के अंदर अगर लेना वही चीज है same similarities नजर रही है आपको वह कह रहा है कि इसके आगे आप df लगा दो आपको pandas data frame में आ जागा json वाले नहीं हो आप तो कोई मसला नहीं है underscore df दिल से दुआई निकलती है नहीं जिसने यह function implement किये मेरी दरफ से निकलती हैं बाकियों का पता नहीं है अब देखें यह title आ गया gross rates of goods code आ गया इसका type आ गई issue last table structure change कब की थी data start कब हुआ है and end कब हुआ है 1997 से 2023 का data है कितने साल हो गए जी तक्रीबन तक्रीबन अगर आप देखें 6 27 साल तक्रीबन 27 और 26 27 अगर आप यहां पर गौर करें तो हमारे पास तक्रीबन सभी का data different dates से है यह 2012 से है और कुछ data जो है वो हमारे पास different और parameter से चल रहा है और यह बहुत बड़ी file है 7825 rows है ठीक है इसका best तरीका भला क्या होता है इसका best तरीका यह होता है कि आप इसको save कर ले excel की file में जो मुझे best लगता है मैं आपको दिखाता हूँ so df is equal to and यहां से में df2 csv यह excel जिसमें भी आप ने करना है so मैं excel में करता हूँ इस दफ़ा और eurostat को data यह forward slash data sets के folder के अंदर हम इसको save करते है और यह हमारा data set जो है table of content का talk का data table of content बेसिकली से बोला जाता है यह हमारे पास data आ गया eurostat tocs और अगर मैं यहां पे आके data sets में जाऊं यह है जो मेरे पास table of content eurostat के and 399 kb का data of course it's not really big data लेकिन यहां पे अब एक मुझे सहूलत है वो क्या है मैं यहां से search कर सकता हूँ मैंने किस चीज का कैसा data लेना है समझे है for example मैं यहां पे लिखता हूँ popu find all यह मेरे पास population के कितने parameters है so मैं यहां पे ऐसा भी कर सकता हूँ second मैं यहां पे filter लगा सकता हूँ for example control shift L यहां पे जाके इस जगा पे search कर सकता हूँ मैं कि मेरे पास कौन कौन सी चीज़े मुझे चाहिए यह देख करें ठीक हो गया so आपके पास वो sort होके automatically select होई जारे है जो जो चीज़े आपको चाहिए आप यहां से देख सकते हैं कि कि चीज़ की population चाहिए youth unemployment चाहिए क्या चाहिए whatever you need unemployment मैं यहां पे लिखता हूँ so unemployment spelling गलत है yes spelling गलत थे so यहां से आप data ले सकते हैं long term, unemployment, short term multiple categories आपके पास मजूद है और उसे एक example का फिर code आप यहां से देख लेंगे और इस code की base पे आपके पास वो data आ जाएगा ठीक है so that's how you go और यहां पे हमारे पास हमने यह data जो है वो data frame के अंदर ले लिया example talk और यहां पे fleet अच्छा एक और चीज यहां पे अगर आप देखें table of content के अंदर आप keywords वगरा भी दे सकते हैं so keyword की base पे भी search कर सकते हैं so जहां पे fleet आएगा न वो सारे के सारे word वो सारे के सारे column सिरफ और सिरफ आपके पास आजए हैं जो मैंने अभी Excel के अंदर की है basically वो ही काम फिर आप यहां पे जो है वो different किसम की जो parameters है वो भी decide कर सकते है and फिर आपके पास मैं direct data पे जा रहा हूं यह dictionary आगी Eurostat की import dataset get dictionary of this parameter then you have list of tuple get data get data this one is get data और यह फिर हमारे पास जो है यह data frame के अंदर नहीं आ रहा so pandas data frame as a pandas data frame so यह वही चीज़ है code और बाकी चीज़े आपने देनी है get data df यह वाली command अपने लगानी है मैं इसको copy करता हूं इतनी सी command को and यहां पे हम इसको paste करते हैं जैसे हम यह paste करेंगे then we can define the parameters के हमें कौन सा data चाहिए और वह data हमारे पास आ जाएगा say for example यहां पे यह मेरे पास eurostat के अंदर मैंने language English कर दी है flags false कर दी है यहां पे क्या error आ रही है language argument not allowed okay इसे remove करते है filters, verbose, reverse items सारे की सारी हम दे सकते हैं but there is one parameter तो मैं इस parameter के through इसको लेता हूँ पहले and then we will see क्योंके अक्सरोगार data आपका बहुत बड़ा भी होता है तो it will take time मैं इसको यहां पे stop करता हूँ मुझे करना तो नहीं चाहिए क्योंके मुझे फिर restart करना पड़ा है कैसे Colonel साब को मैं सिर्फ और सिर्फ restart करके इसे run करता हूँ तो हमारी excel की files वगएर है वो okay excel open होगा उपर वाले सारे code में run करता हूँ I just want to see the data के final output कैसे आती है बाकी codes वगएर आप अपनी मर्जी से ढूंडे तो यह इसको मैं run करता हूँ यह हमारे पास edge data okay so इस data के अंदर हमारे पास multiple चीजह है हर साल का data कुछ इस तरीके से आता है इसका यह आपके पास countries के name है Austria, Belgium, Denmark Italy, France, etc, etc यह sectors आगे है any items, frequency, maturity, total unit, million euro so, यह GDP something है let's see okay general government debt debt है यह ठीक है so, this is the code for this thing हम यहां से अच्छा, एक और चीज है मैं अगर यहां पे कहूं के chat GPT से हम पूछ लेते है if it can help us can you show me how can I fetch the data data of migration rate in Europe from Eurostat API सिरह मैंने question लिखा है कि Eurostat की API से मैं कैसे data जो है वो fetch कर सकता हूं migration rate in Europe का अच्छा वो directly API की तरफ ले गया not this one in Python I meant Eurostat library in python यहांगी दी Eurostat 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 ओके सो इसने हमें यह वला दिया है ID वोर साथ में यह भी कहा है कि यह चेंज हो सकता है मैं सिरफ यहां पर इसी को लगाता हूँ Eurostat.getData के अंदर Eurostat.getDF और यहां पर इसी ID को मैं लगाता हूँ Let's see Of course हमारे पास डेटा आ रहा है So 1960 से लेके आगे तक हमारे पास डेटा है और यह Demo GIND Demo GIND है हमारे पास I don't know whatever it is यह ChatGPT के थूँ हमारे पास आया है But seems like this is a kind of age और other parameter लेकिन यहां पर हमारे पास Number of different immigrants यह migrants का आ रहा है So basically मैंने उसे यही पूचा था But still we can also search with the Excel file जो हमने ली है सकते हैं यहां पर भी हम ऐसे इस command को use करके search कर सकते हैं instead of writing this thing So search result करते हैं And Eurostate Search Migration Rate इसका यह नहीं था इसका था Get Data नहीं Subset This one GDP यहां पर था Migration Let's see Keyword वाला argument था यहां यार Error Dele Error तो मैं अपर चला जाता ह। Keyword, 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 Keyword 재at all Agency, all data set all language आ गया था to content as pandas data frame so get talk df तो पहले लिकुना मैं यहां पे get table of content df इसके अंदर लिखते हैं migration let's see I still remember कुछ इस तरीके से था so get talk df आ गया था हमारे पास I see so पहले हम talk df के अंदर इसको store करते हैं फिर search कर सकते हैं ओके यह हमारा आ गया talk df table of content df और यहां पे talk underscore df कॉमा लगा के subset की command आये subset talk df subset talk df table of content df let's see hopefully now we will have something yes so यहां पे हमारे पास migration जहां पे keyword use हुआ है so we can see their codes now यहां पे आप देख सकते हैं के यह keyword के थुरू हम search करके इनके code ले सकते हैं so i have to just find it out के हमारे पास यह देखें यह एक है इसके लावा multiple और हमारे पास different किसम के जो हैं वो code मौजूद हैं अगर मैं यह वाला लगाता हूं code let's see so df is equal to interesting data यह ने खुद ही पकड़ा दिया हैग ने asylum applications considered to be unaccompanied minor by citizenship age and other groups sounds interesting but distracting but distracting so euro stat cat data GitHub co-pilot भी ना अक्सरों काथ मजाग करता है चीज़ों का hmm of course check करें जी आपके पास asylum seekers का पूरा data है eurostat पर पड़ा हुआ of course anonymous है but still it's a big thing मैं इसको चलाता हूं this is working guys so यह है वो code जो हमें use करना है और यह इस आजाएगा give you stock market का data from yahoo finance इस website से जितने stocks जा रहे हैं उपर नीचे किस तरीके से पुराना 10-15 सालों का data यह wire finance library आपको देती ठीक है तो इसको हम देखेंगे जब हमने time series का analysis करने stock market की prediction करनी है and some other things लेकिन अभी के लिए मेरे ख्याल से आपने जो library सीखी है पहली है जनाबे वाला आपकी जो important three library है वो है word bank की WB data, the second one is for you a few stats the third one is Eurostat, the fourth one is now yahoo finance why finance, इसी तरीके से बड़े-बड़े databases जो दुनिया में मौजूद हैं जो governments के इंडर हैं जो taxpayers money पे बने हैं उनकी आपको libraries easily मिल जाएंगे and from there you can get tons of data अब आप खुद सोचें आप सिरफ इन चार libraries के projects करने बैट जाएं, believe me I can say 3-4 साल लगे रहेंगे hypothesis नहीं खतम होता सालों की बात कर रहा हूँ कि practice के लिए Titanic में मैंने practice किये, don't do it start में जब बच्चे थे हम तब कर ली अब हम बड़े हो गया we need to practice on some advanced level libraries, यहां तक clear हो गया okay अब इस lecture के अंदर हम देखने वाले हैं कि why finance कैसे काम करती, यानि कि yahoo finance stock market का data हमने कैसे निकालना है चलिए, शुरू करते हैं green आपके सामने हाजिर है, यहां पे देखें यह हमारे पास इसकी library है जो 0.2.50 इसका वरियन है हम इसे install करेंगे हम यहां पे चले जाते हैं, सबसे पहले हमारे पास जो हमने पहली notebooks बनाई है, वहां पे मैं right click करके, यहां पे 04 yfinance.ipyn भी लिख देता हूँ, और यह हमारे पास इस तरीके से open हो जाएगी, मैं यहां से अपना kernel select करता हूँ data gathering का क्योंकि हम इसके उपर काम कर रहे हैं, यहां से मैं terminal ले आता हूँ just to install the things और यहां पे मैं लिखता हूँ conda activate data underscore gathering और मैं यहां पे install करूँगा हम इसमें install कर लेंगे, हमारे पास yahoo finance की library जो है वो automatically install हो जाएगी, it depends on your internet के यह कितनी speed से आपके पास install होती है but usually it doesn't take so much time और आपके सामने यह library जो है यह आपकी install हो जाएगी और इस library की dependencies भी काफी है तो इस वज़ा से हमने इस कुछ इस तरीके से install कर लिया, अब हम क्या करेंगे, इस notebook के अंदर stock market का data लेके आएगे, so loading stock market data using yfinance library, ठीक है हम इसका data लेंगे और यहाँ पर मैं इसको bold करके, कुछ इस तरीके से इसको bold करता हूँ, bold करके हम यहाँ से stock market का data जो है उसे लेके आते है, so सबसे पहले काम आपने क्या करना है, import करना है libraries को, import pandas as pd, क्योंकि हमने data frame लेके आना होता है इसके अंदर, दूसरी होगी import yfinance as yf, so यह इसका alias है, हम इन दोनों को use करते है, मैं इनको run करता हूँ and of course, अगर यह सही तरीके से install हुआ होगा तो यह command run करेगी that means everything is working fine अब हमने जो पहली चीज़ करनी होती है ticker को define करना होता है, ticker define करना है, tickers क्या होती है अगर मैं आपको यहाँ पे Google पे लेके जाओ तो मैं यहाँ पे for example लिखता हूँ, ticker symbols for big companies ठीक है सो उनके stock के जो list of stock होती है उनके ticker symbols होती है जैसे के यहाँ पे देख लिए आपके पास agile technology उनका ticker symbol यह है फिर अगर आप यहाँ पे कुछ search करते हैं for example NVIDIA मैं search करता हूँ सो मेरे पास उसका ticker symbol हो यह होगा सो इस तरीके से ticker symbol होते हैं हर company का और उसका market cap भी होता है तो यह आपके पास stock analysis की website है आप यहाँ से जाके भी देख सकते हैं मैं इस website का link जो है मैं notebook के अंदर ही दे देता हूँ ताके आप इस notebook को बाद में चेक करें तो यह link आपके पास available हो so मैं यहाँ पे लिखता हूँ and find the ticker symbols here मैं यहाँ पे link दे देता हूँ as it is तो आप यहाँ पे जाके ticker symbol जो है वह से find कर लेंगे ठीक है so यह हो गया हमारा ticker symbol के लिए मैं इसको double बलके triple adding दे देता हूँ ताके यह बहुत बढ़ाना हो so ticker symbol हमने define करना है ticker मैं यहाँ पे apple का भी ले सकता हूँ single ticker भी और मैं different ले सकता हूँ तो मैं यहाँ पे जो है वो nvidia का ticker symbol लेता हूँ nvidia हमारे पास आ गया यह ticker symbol हमने define किया मैं इसे run करता हूँ यह हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया मैं आप दूसरा काम क्या करूंगा ticker के साथ साथ हमें जो अगली चीज चाहिए वो है time period so define the time period अब हमारे पास दो चीज़े चाहिए start date और हमें end date चाहिए और उसकी यह इस तरीके से आपके पास जो है वो उसकी start date ऐसे start होने चाहिए और यह end date ऐसे होने चाहिए so you cannot do it on other way so मैं यहां पे अगर लिखूं मेरे पास जो data है say for example 21 आज है 11 तो मैं 21,11,2024 तक का data चाहता हूं और मैं यहां से 2015 से onward 2024 का data चाहता हूं यह बलके 15 ही ठीक है तो यह हमारे पास कुछ data आ गया मैंने यहां से start date लिखी और यहां पे end date लिखी so this is how you define the time period हमारे पास time period हो गया यहां पे अब हम download करेंगे the data ठीक है और उसके लिए आप इसको df भी कह सकते है underscore nvd मैं इसको लिख देता हूं is equal to यहां पे आपने yf.download पहले देना है ticker symbol फिर आपने देनी है start date फिर आपने देनी है end date जैसे आप यह इसको देंगे आपके पास data जो है वो इस तरीके से अगर मैं इसको head करूँ the data will look like this देखिएगा यह आपके पास data आगया जनावे वाला तो आपका price का जो ticker है adjustment close अंविडिया का फिर आपके पास यहां पे multiple high volume high low open volume यह 5-6 चीज़ें आ रही है ठीक है तो अगर आपने इनको समझना है कि यह क्या है तो आपको थोड़ा सा financial चीज़ों को देखना पड़ेगा कि यह किस तरीके से आपके पास data आता है और अगर आप library पे जाएंगे you will see कि आपके पास multiple किसम के यहां पे library जो है वो हमें different किसम की चीज़ें जो है वो बता रही है अगर आप इसकी github पे जाएंगे यहां से so you will also find कि इस तरीके से आप install करते हैं ticker label अगर आप देदें simply so आपके पास वो सारे के सारा data भी आ जाता है so आप यहां से yf.ticker भी लिखके इस तरीके से अपना ticker जो है वो देने के बाद उसकी information उसका calendar analyst price targets वगएरा one month की history चाहिए multiple history चाहिए multiple ticker symbol अगर आप देते हैं तो वो भी आपके पास data आ जाता है अगर आपने funds देने हैं तो वो भी आपके पास multiple किसम का data यहां पे मजूद होता है तो मैं आपसे request यह करूंगा कि आपके पास यह data आया है इसको थोड़ा सा समझे यह आपके पास columns क्या कर रहे हैं तो मैं अगर यहां पे लिखता हूँ define each column so आप क्या करेंगे इस data set के अपने column को define करेंगे जैसे यह आपके पास different किसम की जो columns है वो बता रहे है so let's see तो इस तरीके से आप different किसम की industrial symbols जो होते है वो आप ले सकते है so जैसे यह मेरे पास लिखा आ रहा है different किसम के जो मेरे पास symbols है so date है तो date of the stock market data open क्या है तो opening price क्या थी of the stock highest price of the stock क्या थी lowest price क्या थी उस दिन की फिर close किस पे हुआ है फिर आपके पास adjusted closing price of the stock volume आ गया stock का कितना था फिर ticker उसका क्या है name क्या है sector क्या तो यह जो data है कुछ इस तरीके से आपके पास data जो है यह show करवाता है चीज़ों को अब आपने यह data देख लिया ठीक है हम क्या करते है अब इस data को हम save करते है ठीक है data को save करना है CSV के अंदर so मैं यहां पे लिखता हूँ save the data into into a CSV file in a CSV file उसके लिए आप क्या करेंगे df underscore nvidia to CSV ठीक है आप इसको save करेंगे कहां पे वह आपने बताना है और आप ticker के साथ उसको save करेंगे यहां पे जैसे आप check करें plus ticker आएगा यानि के उसका नाम आएगा dot CSV लिखा जाएगा so this is how you can save the data यह आप f string को भी use कर सकते हैं अब data कहां पे जाएगा अगर आप गवर करें यह data sets है तो मैं इसको यहां पे data sets पे लिख देता हूँ so data sets के अंदर यहां पे हमारे पास ticker और यहां पे dot CSV पे आ जाएगा यहां मैं ticker के बाद यहां पे लिख देता हूँ say for example why finance इसके पहले मैं underscore लगा देता हूँ so हमारा जो data है वो कुछ इस तरीके से store हो जाएगा inside data sets और यहां पे nvidia underscore why finance और यह हमारे पास इसका data आ गया और अगर आप गौर करें हमारे पास ticker symbol आ रहे है इसका और हमारे पास data आ रहे है और आप इसको clean भी कर सकते हैं पहली row का आप remove भी कर सकते है जो है वो define कर लेते हैं apple microsoft nvidia google and amazon यह हमारे पास कुछ tickers है और इसके इलावा हम open ai का भी कर लेते हैं let's see हमारे पास क्या आत है open ai का जो ticker symbol है उसको हम find out करते है तो मैं यहां पे जाता हूँ यहां पे लिखता हूँ open ai नहीं आया so chat gpt लिखते है chat gpt नहीं आया so मैं यहां पे लिख देता हूँ open ai ticker open ai company ticker क्या है there is no ticker symbol for open ai because it's private company of course then we cannot have that और इसका मतलब है chat gpt ticker symbol private company है तो नहीं होगा so यहां पे नहीं है so I think we can proceed with the things let's see हमारे पास यह big companies है और यहां पे अगर आप चेक करें हमारे पास sticker है start date end date है आप यहां से start date भी लिख सकते हैं और end date भी लिख सकते हैं बजाए इसके कि मैं इस तरीके से लिखू so मैं यहां पे define भी कर सकता हूँ start date क्या है or end date क्या है और उनको मैं use कर सकता हूँ so instead of writing this start date end date मैं यहां पे लिखूंगा start date is equal to this one पिरा जाएगी end date is equal to this one यह आप यहां से change कर सकते हैं तो मैंने 1-1-2015 से start किया है मैं इसको 2010 से start करता हूँ 2010 से start करता हूँ यह आगर data हमारे पास और इसी को हम head करके देख लेए तो यह 4 हमारे पास commands है let's see and our data is here ठीक है तो इस तरीके से आपके पास multiple tickers का data आ चुक है और यह data कुछ इस तरीके से आपके पास wide format के अंदर आता है अगर आप गौर करें और अगर मैं इसको save करूँ and then show you के यह data कैसे नज़र आता है save the data in csv file तो इस तरीके से हम join ticker कर रहे है plus yfinance कर रहे है join ticker सारे के सारे जो join ticker symbols वो यहां पे आ जाएंगे और यह हमारे पास data कुछ इस तरीके से save होगा मैं इसको run करता हूँ and you can see here के जो हमारे पास यहां पे data है अगर मैं cell lines को यहां पे show करवाँ तो आठ लाइनों के अंदर हम सारे का सारा data जो है nvidia का और different ticker symbols का वो यहां पे download कर रहे है तो यहां पे हमने different ticker symbols को की है download and here you can see the data तो जो adjusted close है हर किसी का वो यहां पे आ गया and then you can see multiple other columns like this ठीक है तो आपके पास हर ticker symbol का सारे का सारा data मौजूद है आप इस time series के data को use कर सकते हैं और यह data आप अगर गोर करें 4-1-2010 यानि के वहां से हैं और यह जा रहा है आपके पास multiple rows इसके अंदर मौजूद हैं अगर आप इस data के dimension देखें so you can see के आपके पास 3750 जो हैं वो rows हैं मैं इसको यहां पे भी देख सकता हूं और यहां पे भी लिख सकता हूं df.info और यह मेरे पास पूरे data frame की info आ जाएगी which is like this मेरे पास total जो हैं वो 30 column है और इतनी मेरे पास entries है data start हो रहा है 4-1 से और 20-11 तक and of course जो मैंने यहां पे लिखा था मैंने एक-एक लिखा था लेकिन एक-एक से data मौझूद नहीं है यह कम जनवरी से नहीं है चार से है तो वो हमारे पास data कुछ इस तरीके से आ गया this is how you can use the power of yfinance library to stock market के data को analyze करने के लिए और अगर आप machine learning को use करते हैं यही data आपके लिए बहुत ही जरूरी बन जाएगा अब कुछ stock market का data ऐसा है जो market का data केगल पे वेलेबल नहीं है so you can fetch that data from here और उसको एक अच्छे dataset की format पे बनाके उस data को representable बनाके आप बता सकते हैं कि मैंने yfinance से data fetch किया है and this is how this data looks like और इसको केगल पे upload करें and believe me most of the times यह data sets जो है वह ज्यादा लोग जो है उन्हें download करते हैं और उसे use करते हैं यही काम आप कर सकते हैं WB data के साथ यही काम आप कर सकते हैं Eurostat के साथ FAostat के साथ and then yfinance के साथ तो यह चार आपके पास APIs ऐसी हैं जो बहुत अच्छा data आपको प्राहम करती हैं अगर आपको किसी और API का भी पता है या और library का पता है जिससे data ले सकते हैं please write down in the comment section and यह video कैसी लगी जरूर बताइएगा आप directly one-to-one mentorship लेना चाहते हैं तो link मैंने description में दिया हुआ है आपकी screen पे भी आ रहा है Mentoga पे जागे आप मुझे search करें Muhammad Amar Tufail आप लिखेंगे so you can get consultancy and mentorship for your research, for your thesis for your statistical analysis for your projects for data science learning and any other thing जो मेरी expertise के अंदर आती है see you in the next one अपना खयार रहें द्वाम याद रखें subscribe करना ना भूलिएगा take care, Allah Hafiz एक ऐसे YouTube की प्लेलिस जिसके अंदर सारे के सारे data analyst से लेके data scientist प्लस machine learning के courses मुफ्त में पढ़े हुए है और आप आने वाले कुछ weeks जो बाकी रहे गए हैं 2024 के, इसके अंदर वो सारे के सारे courses सिरफ और सिरफ वीकेंड पे कर सकते हैं, कैसे अभी बताता हूँ screen आपके सामने है, आप नहीं जाना है Google पे, यहाँ पे लिखना है kodanics YouTube, लिखने के बाद इस तरीके से आपके पास यह channel आजाएगा YouTube का हमारा, यहाँ पे जाने है आपने playlist में, playlist में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास multiple किसम की जो playlist है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी यह सारे के सारे courses free है लेकिन यह वाली एक playlist जो मैं आपके सामने यहाँ पे open करने वाला हूँ, यह playlist के अंदर multiple courses free के अंदर मुझूद है जो crash courses की तरह मैंने upload की हूँ है सबसे पहले है Tableau का, फिर Prompt Engineering का फिर आपके पास Data Science, यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 घंटे का, फिर आपके पास 14 घंटे का Statistics का कोर्स है फिर आपके पास यहाँ पे Mathematics for Data Science का कोर्स है 15 घंटे का, फिर आपके पास Python Beginner Level की है फिर आपके पास Machine Learning with Python है फिर आपके पास Google को Lab को कैसे Use करना है, उस पे कोर्स है Markdown का कोर्स है, Microsoft Excel का कोर्स है Scientific Writing का कोर्स है इसके इलावा CapCut के थुरू अगर आप Video Editing करना चाहते हैं वो बला कोर्स है SQL हमने धाई गहंटे के अंदर तकरेबन सवा दो गहंटे के अंदर पढ़ाई हुई है फिर एक proper project हमने किया है तीन गहंटे 21 मिनट और 16 सेकंड का फिर इसके बाद Power BI का कोर्स है यह सारे के सारे tools एक Data Scientist प्लस Data Analyst के लिए बहुत जरूरी है आप लोगों से request है कि इस playlist को जरूर देखें और अगर आप weekend पे सिरफ दो दो दिन करके आने वाले दो महिने जो हमारे बचे हैं 2024 के या कुछ भी दिन बचे हैं 2024 के उस पे आप master कर सकते हैं अभी इस playlist को join करें link मेंने description में भी दे दिया हुआ और comment section के अंदर भी अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें and channel को subscribe करना ना भूलिएगा अपना ख्यार के दो हम याद रखें take care and अलाफिस असलाम लेकुम